आपके फोन के इस तरह से green line आ गया तो इस green line को कैसे free में ठेक कर सकते हैं और इसका क्या process होगा आपके किस phone में ये problem हुआ है वो भी हमें जरूर बजाएगा वैसे ये Samsung का mobile वैसे ये OnePlus में आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है IQ में भी हो रहा है और realme MIE में थोड़ा में कम complaint मैंने सुना हूँ लेकिन आप बताएगे क्या आपके फोन में ये problem हुआ है इसको बोलते है ग्रीण लाइन प्रॉब्लम या तो बोल सकते हैं डेड पिक्छल इसू लेकिन नॉर्मली लोग इसे घ्रेंला इकने में ने दिखें यहां पे पर कुछ ज्यांपर पिंख लाइन भी आपको दिख रहा होगा तो ये पहले ग्रीण था पहले एक था फिर दो वा फिर तीन ऐ यहां पर बहुत सारा हो गया और यह बिना किसी डामेज़ेस के फोन देखेंगे तो यह कि स्क्रैच भी आपको कहीं नहीं दीखेगा बिल्कुल न्यू फोन है और वैसे ही हो गया काफी दिन दो साल से जादा हो गया लेकिन इसमें ग्रिन लाइन प्राब्लम आ गया और इसका कारण भिया है इससे आप कैसे बच सकते हैं कि आपको यह प्राब्लम नहीं होगा उन सब के बारे में बात करेंगे मेरा नम संदीप है आप देख रहे हैं यह मारा टेक्ट्राइड हिंदी यूटूब चैनल चलते हैं वीडियो की योग वीडियो को लाइक कर देजेगा शे अब इसमें हम क्या कर सकते हैं दोस्तों जब भी आप कोई भी फोन आज का बात करें 2022-2023 की बात के तो यहां पर आप कोई भी नया फोन पर चेस करते हैं तो सबसे पहला कंडिशन किया आप उसे तुरंत अपडेट मत किया करो हां फोन अगर एक साल के वारिंटी में है अप अप्डेट करते रहो एक साल नहीं टोटल एक साल के मतार बाता कों हम आपको बताता हूं दोस्तों हमारे phone में जो है न बोर्ड आपको रहता है आपको बता है बोर्ड रहता है और यह M-OLED इसक्रीन तर यह इसके फोन के अंदर जो बोर्ड होता है यहां पर current supply होता है जैसे कि यह देखिये यह मैंने brightness को कम किया तो इस तरह से supply power भी थोड़ा कम हो गया हम जितना ज्यादा brightness को यूज करेंगे उतना ज्यादा यह फोन का battery ज्यादा consume करेगा मतलब कि फोन से power भी ज्यादा यह brightness को दिखाने के लिए ज्यादा फोन को power generate करना पड़ता है ऐसे होता क्या है जब नए नए अपडेट के जो आ रहे है न इसमें मतलब कह लिए अपडेट के issue की वज़ए से जो current supply होना चाहिए जितना उससे ज्यादा या उससे कम हो जाता है और उस एक software की problem की वज़ए स यह जो light में up down होता है उसकी वज़ए से यह dead pixel हो जाता है और यह pixel dead होने के बाद आप ऐसा नहीं है कोई दूसरा update आएगा यह mobile में पुराने software में चले जाओगे तो आपका यह ठीक हो जाएगा पुराने version में चले जाओगे तो ऐसा नहीं होगा तो ठीक आपका नहीं होगा उसका आपको bill चाहिए होगा आपने secondary भी खड़ीदा है तो फिर भी आपको bill होगा तो bill लेके जाहिएगा service center में और फिर service center आपका पहले तो सीधा सीधी वह चेक करेगा कि phone कही damage तो नहीं है side में इधर उधर कही damage तो नहीं है मतलब अगर उसको damage नहीं दिखा जिसे कि यह मेरा phone कहीं भी damage नहीं दिखेगा अब देख लो कहीं damage नहीं है कहीं damage नहीं है और वैसे ही मैं बता दूं कि मेरे यहां पे एक थोड़ा सा minor वह है जब वह company वाले inspection कर रहा था ना तो उसने इसको problem बता दिया कि इसकी वज़र से हुआ है और मेरा phone कहीं भी गिरा ही नहीं है कह वैसे में मुझे तो इस तरह से कर दिया गया था क्योंकि वैसे मेरा phone यह थोड़ा ज्यादा time हो गया था तो खेर असल मैं बताऊ ना तो मैं अगर एक service center के अलावा अगर मैं दूसरे service center में जाता मेरा काम हो जाता लेकिन मैंने समय कभी नहीं दिया और मेरे near में service center नहीं थ हो गया तो फ्री में replace करके देगा आपके screen को और उसमें भी condition है अगर आपका phone तीन साल से ज्यादा पुराना है तो उसको वह replace नहीं करेगा और आपका अगर एक साल warranty रहता है और एक साल warranty आपका खतम भी हो गया तो OnePlus रहे यह कोई भी company का phone रहे आप बस claim करो और वह आपको आप उसको बोलना सीजावार यह software की वजह से हुआ है कोई physical damage नहीं है मैंने update किया और update करने के बाद यह direct green line आगया तो आपका वह company free में replace करके देगा तो घपरानी की जरुरूत नहीं है लेकिन यह video अगर आप शेयर कर देंगे सब के साथ तो हर को ही जान पाएगा ठीका न फोन का नाम किस फोन आपको यह problem हुआ है green line का issue आपका green line pink line हुआ या सिर्फ एक कोई color हुआ है एक कोई line हुआ है में जरूर होता है यह comment मैं तो इससे बस बचने का एक ही तरीका है कि फोन को update नहीं करना पड़ेगा update करने के पहले I mean आपको check करना पड़ेगा internet पे मतलब ए फोन को